Top five best laptop under thirty thousand in two thousand twenty three. अगर आप स्टूडेंट हैं, पढ़ाई लिखाई के लिए लैपटॉप लेना चाहते हैं, वेब डिजाइनिंग के लिए लैपटॉप लेना चाहते हैं, या फिर कोडिंग प्रोग्रामिंग के लिए, या फिर ऑनलाइन क्लासेस के लिए, और आपका बजट है तीस हज़ार रुपये और आप चाहते हो कि तीस हज़ार रुपये के अंदर में मैं पैसा वसूल लैपटॉप लूँ, तो फिर इस वीडियो को आखिर तक देखिए। फिफ्थ नंबर पे जो लैपटॉप आप ले सकते हैं वो है Lenovo V15 और इसका प्राइस सुन के आपका दिमाग आपका चकरा जाएगा। ये लैपटॉप सिर्फ और सिर्फ ट्वेंटी फोर थाउजेंड में ये आपको ये मिल जाएगा, यानी कि ट्वेंटी फोर थाउजेंड में ये जो कॉन्फ़िगरेशन ऑफर करता है बिल्कुल पैसा वसूल कॉन्फ़िगरेशन है। अगर आप जो है कोडिंग करना चाहते हो, बेसिक कोडिंग करना चाहते हो, प्रोग्रामिंग करना चाहते हो, ऑनलाइन क्लासेस ऑनलाइन टीचिंग करना चाहते हो, यानी कि मोटा मोटी अगर आप स्टूडेंट है और पढ़ाई लिखाई के लिए लैपटॉप लेना चाहते हो और आप पैसे बहुत ही कम खर्च करना चाहते हो, आंख बंद करके लेना वो वी फिफ्टीन ये वाला लैपटॉप ले लो। इतने कम प्राइस में इतना अच्छा लैपटॉप को नहीं मिलेगा। सारे बेसिक आप काम आप कर पाओगे। गेमिंग को छोड़ के अगर आप गेमिंग आप करना चाहोगे तो भाई भैया देखो गेमिंग इसमें आप नहीं कर पाओगे। इस लैपटॉप में अगर डिस्प्ले की बात करें तो 15.6 इंचेस का फुल एचडी का डिस्प्ले है। प्रोसेसर इसमें Intel N four five double zero का प्रोसेसर है, एट जी बी का रैम है, two hundred fifty six G B का एस एस डी है, विंडोज़ इलेवन इसमें प्री इंस्टॉल आपको मिल जाता है। अब जान लो कि भाई ये वाला लैपटॉप आपको क्यों आपको लेना चाहिए। देखो इतने कम प्राइस में ये आपको टेंथ जनरेशन का प्रोसेसर आपको दे रहा है जो कि डेली यूज़ के लिए आपके लिए काफ़ी है। इसमें जो एट जी बी का रैम है ना वो आपको two thousand nine hundred thirty three megahertz का रैम है, जबकि आजकल देखोगे पैंतीस हज़ार वाले भी कुछ कुछ लैपटॉप ऐसे हैं जिसमें two thousand four hundred frequency megahertz वाला रैम देते हैं, सबसे लो वाला। लेकिन ये इतना कम प्राइस होते हुए भी इसमें एट जी बी का two thousand nine hundred thirty three frequency megahertz का रैम लगा हुआ है, जिसमें प्रोसेसिंग स्पीड अच्छा मिलेगा, मल्टीटास्किंग इसमें आप अच्छी तरह से आप कर पाओगे। रैम आप इसमें अपग्रेड आप नहीं कर पाओगे, लेकिन स्टोरेज को अगर आप चाहो फाइव हंड्रेड ट्वेल्व जी बी तक अपने स्टोरेज को अपग्रेड आप कर सकते हो। इसमें आपको जो है इंटेल यू एच डी सिक्स हंड्रेड का ग्राफिक इसमें देखने को मिल जाएगा। प्राइवेसी शटर का भी ऑप्शन इसमें दिया गया है और बैटरी बैकअप आपको जो है चार घंटे तक आपको आराम से मिल जाएगा। तो देखो ओवरऑल अगर देखा जाए, अगर भैया आप जो है ट्वेंटी फोर थाउजेंड रुपीज़ के अंदर में अगर आप लैपटॉप लेना चाहते हो और उससे ऊपर बजट आप खर्च नहीं करना चाहते हो और गेमिंग को छोड़ के आप नॉर्मल जो है पढ़ाई लिखाई वाले काम, ऑफिस वाले काम, सारे काम आप करना चाहते हो तो ये वाला लैपटॉप आप ले सकते हो, कोई भी प्रॉब्लम आपको नहीं आएगा। इस लैपटॉप का भी लिंक आपको वीडियो के नीचे आपको डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा, जहां से आप इसको ऑनलाइन आप खरीद सकते हो। फोर्थ नंबर पे जो लैपटॉप आप ले सकते हो वो है HP two fifty five. Price की बात करोगे तो ये आपका जो है ट्वेंटी नाइन थाउजेंड रुपीज़ के आसपास में आपको आ जाएगा और एक बजट सेगमेंट में ये भी जो है बहुत ही अच्छा कॉन्फ़िगरेशन आपको ऑफर करता है। डिस्प्ले की बात करें तो इसमें 15.6 इंचेस का एच डी क्वालिटी वाला डिस्प्ले आपको देखने को मिलेगा। इसमें राइजन का प्रोसेसर है जो कि थर्टी टू फिफ्टी you का इसमें प्रोसेसर है, एट जी बी का रैम है। स्टोरेज की बात करें तो फाइव हंड्रेड ट्वेल्व जी बी का है, N V M E S S D इसमें दिया गया है। इसमें विंडोज़ इलेवन इसमें आपको प्री इंस्टॉल आपको मिल जाता है। अब जान लो कि आपको ये वाला लैपटॉप आपको क्यों आपको लेना चाहिए। देखो अगर आप जो है अंडर थर्टी थाउजेंड एच पी के जैसे ब्रांड के साथ जाना चाहते हो और कॉन्फ़िगरेशन भी बहुत ही अच्छा चाहते हो और इन फ्यूचर अपग्रेड करने का भी ऑप्शन चाहते हो ना, तो बेशक आंख बंद करके ये वाला लैपटॉप ले लो। इसमें अगर डिस्प्ले की बात करोगे तो डिस्प्ले का क्वालिटी आपको जो है एवरेज ही मिलेगा, ठीक है। और इसमें जो रैम जो लगा हुआ है इस सीरीज़ वाले जो लैपटॉप है इसमें जो है सैमसंग का रैम इसमें यूज़ किया गया है, जिससे कि परफॉर्मेंस आपको जो है थोड़ा अच्छा आपको देखने को मिल जाएगा बजट सेगमेंट के लैपटॉप में। और इसके साथ ही आप इस लैपटॉप में ना अप टू सिक्सटीन जी बी तक अपने रैम को आप अपग्रेड कर सकते हो और स्टोरेज को भी वन टी बी तक आप जो है अपग्रेड आप कर सकते हो। इसके साथ ही इसमें आपको जो है ए एम डी का रेडियन का ग्राफिक आपको देखने को मिल जाएगा, डुअल बैंड वाईफाई का सपोर्ट, और इसमें जो आपको जो है सिक्सटी फाइव वॉट का जो है एसी पावर एडेप्टर आपको देखने को मिलता है, जिससे कि चार्जिंग भी आपको जो है नॉर्मल बजट सेगमेंट वाले लैपटॉप से जो है थोड़ा फास्ट आपका होगा। इसके साथ ही इसमें जब बैटरी बैकअप की बात करोगे तो चार घंटे तक का बैटरी बैकअप आपको मिल जाता है। इसका भी लिंक आपको वीडियो के नीचे आपको डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। थर्ड नंबर पे जो लैपटॉप आप ले सकते हैं वो है Acer Aspire Lite laptop. Price इसका थर्टी वन थाउजेंड रुपीज़ के आसपास में आपको मिल जाएगा और ये वाला लैपटॉप भी कम प्राइस में आपको जो है बहुत ही धमाकेदार कॉन्फ़िगरेशन आपको ऑफर करता है। डिस्प्ले की बात करें तो 15.6 इंचेस का फुल एचडी का डिस्प्ले है। Processor Intel i three eleventh generation का प्रोसेसर है, एट जीबी का रैम, फाइव हंड्रेड ट्वेल्व जीबी का एस एस डी और विंडोज़ इलेवन इसमें प्री इंस्टॉल आपको मिल जाता है। अब जान लो कि आपको जो है एसर की तरफ से आने वाला ये वाला लैपटॉप को क्यों आपको कंसिडर करना चाहिए। देखो थर्टी थाउजेंड के अंदर में आप जितने भी लैपटॉप देखोगे ज़्यादातर लैपटॉप में आपको जो है एन सीरीज वाले प्रोसेसर आपको देखने को मिलेगा या फिर थर्टी टू फिफ्टी यू वाले जो राइजन वाला जो बजट सेगमेंट वाला प्रोसेसर होता है वो वाला लैपटॉप आपको देखने को मिलेगा। लेकिन अगर आप चाहते हो कि आप Intel i three eleventh generation वाले प्रोसेसर के साथ जाओ और आप पैसे बहुत ही कम खर्च करो तो आंख बंद करके ये वाला लैपटॉप ले लो, क्योंकि Intel i three eleventh generation वाले जितने भी लैपटॉप आप देखोगे ना तो थर्टी फाइव थाउजेंड के आसपास ही आपको देखने को मिलेगा। लेकिन अभी इस लैपटॉप का प्राइस अभी कम हुआ है, तीन से चार हज़ार रुपये कम है। तो अगर आप अभी लेते हो तो आपको जो है तीन से चार हज़ार रुपये सस्ता ये लैपटॉप को मिल जाएगा। तो लिंक दिया गया है, तो फटाफट जाओ जाके इस लैपटॉप को ले लो। ये देखो ये लैपटॉप जो है रिसेंटली लॉन्च हुआ है, इसी साल लॉन्च हुआ है। जी टी ए फाइव जैसे गेम अगर आप खेलना चाहते हो ना, जी हाँ बहुत सारे लोग जो है जी टी ए फाइव के गेम खेलने के शौकीन हैं और वो चाहते हैं कि भाई बहुत ही कम से कम सस्ते से सस्ते लैपटॉप में मैं जी टी ए फाइव खेल सकूँ। तो ये आप जो है लो सेटिंग्स में यानी सेवन ट्वेंटी पी में आप जो है फोर्टी से fifty F P S G T A five game आप आराम से खेल पाएंगे। वन जीरो एट जीरो पी में यानी कि फुल एच डी में वीडियो एडिटिंग आप जो है नॉर्मल आप कर पाओगे। इसके साथ ही आप इस लैपटॉप में आप अप टू थर्टी टू जी बी तक रैम को भी अपग्रेड कर पाएंगे और स्टोरेज को भी वन टी बी तक अपग्रेड आप कर पाएंगे। और ये जो लैपटॉप है ये मेटल बॉडी फ्रेम पे बना हुआ है, वन एटी डिग्री तक फ्लैट फोल्ड हो जाता है। इंटेल यू एच डी ग्राफिक इसमें दिया गया है। चार से पाँच घंटे तक का बैटरी बैकअप आपको आराम से मिल जाएगा। फुल साइज कीबोर्ड का ऑप्शन इसमें है। इसका भी लिंक आपको वीडियो के नीचे आपको डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा, जहां से आप इसको अभी कम प्राइस में आप इसको खरीद सकते हो। सेकंड नंबर पर जो लैपटॉप आप ले सकते हैं उसको बताने से पहले आपको ये चीज़ भी जानना बेहद जरूरी है, क्योंकि बहुत सारे लोग बोलेंगे भाई आपने इस लैपटॉप को आपने कंसिडर आपने क्यों नहीं किया। लैपटॉप का नाम है Lenovo V fifteen, Ryzen fifty five hundred U processor के साथ आता है, eight G B RAM, five hundred twelve G B S S D, Windows eleven के साथ आता है। हमने इस लैपटॉप को इंक्लूड इसलिए नहीं किया क्योंकि प्राइस के अकॉर्डिंग इसका कॉन्फ़िगरेशन बहुत ही लो है, इसलिए हमने इस लिस्ट में हमने इंक्लूड नहीं किया। अगर आप चाहते हो इस लैपटॉप को लेना या फिर डिटेल में जानकारी तो इसका भी लिंक नीचे दिया गया है, वहां से आप इसमें डिटेल में जानकारी आप ले सकते हो।
सेकंड नंबर पे जो लैपटॉप आप ले सकते हैं वो है ASUS VivoBook 14। प्राइस इसका थर्टी फोर थाउजेंड रुपीज़ इसका प्राइस है। और यकीन मानो अगर आप थर्टी फोर थाउजेंड तक खर्च कर सकते हो ना, सिर्फ तीन से चार हज़ार रुपये ज़्यादा खर्च करके आपको कॉन्फ़िगरेशन बहुत ही अच्छा आपको मिलने वाला है। फोर्टीन इंचेस का फुल एच डी का इसमें डिस्प्ले है, Intel i three eleventh generation का प्रोसेसर है, एट जी बी का रैम, फाइव हंड्रेड ट्वेल्व जी बी का M dot two N V M E का एस एस डी है और विंडोज़ इलेवन और ऑफिस इसमें प्री इंस्टॉल आपको मिल जाता है। अब देखो, अब ये वाला लैपटॉप को क्यों आपको लेना चाहिए जान लो, क्योंकि देखो थर्टी फोर थाउजेंड रुपीज़ के प्राइस में आपको फाइव हंड्रेड ट्वेल्व जी बी का M dot two N V M E का एस एस डी मिलता है, जो कि नॉर्मल एस एस डी से आपको जो है फोर्टी से फिफ्टी परसेंट ज़्यादा फास्ट परफॉर्मेंस आपको निकाल के देगा। अब इसके बाद जो इसमें एट जी बी का जो रैम लगा हुआ है वो आपका ऑन बोर्ड रैम लगा हुआ है, जिससे कि परफॉर्मेंस आपको अच्छा आपको निकाल के देगा। जी टी फाइव जैसे गेम आप फोर्टी से फिफ्टी एफ पी एस अब लो सेटिंग्स में आप जो इजीली आप खेल सकते हो। थिन और लाइट वेट वाला ये लैपटॉप है, एंटी ग्लेयर पैनल वाला डिस्प्ले इसमें लगा हुआ है, इंटेल यू एच डी का ग्राफिक है, डुअल बैंड वाईफाई का सपोर्ट, बैटरी बैकअप इसमें आपको अच्छा मिल जाएगा, पाँच से छः घंटे बैटरी बैकअप आपको मिल जाएगा। और जितने भी नेसेसरी पोर्ट्स हैं, यू एस बी टाइप सी जैसे सारे पोर्ट्स आपको इस लैपटॉप में आपको देखने को मिल जाएगा। अच्छे बिल्ड क्वालिटी के साथ, अच्छे डिजाइन के साथ, थर्टी फोर थाउजेंड रुपीज़ के अंदर में एक अच्छे कॉन्फ़िगरेशन के साथ एसूस जैसे ब्रांड के साथ जाना चाहते हो तो बेशक आपको ये वाला लैपटॉप भी आपको कंसिडर आपको करना चाहिए। इसका भी लिंक आपको वीडियो के नीचे आपको डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा, जहां से आप इसको ऑनलाइन आप खरीद सकते हो। अब बात कर लेते हैं कि नंबर वन पे वो कौन सा लैपटॉप है जो आपके लिए बिल्कुल पैसा वसूल लैपटॉप है। और यकीन मानो ये लैपटॉप इस प्राइस सेगमेंट में सबसे अच्छा कॉन्फ़िगरेशन ऑफर करने वाला लैपटॉप है। लैपटॉप का नाम है Acer Extensa 15। Thirty five thousand rupees के आसपास में ये लैपटॉप को मिल जाता है, यानी कि सिर्फ और सिर्फ चार से पाँच हज़ार रुपये बढ़ा के आपको इसमें जो प्रोसेसर जो मिलने वाला है ना, इस प्राइस रेंज में कोई भी लैपटॉप इतना अच्छा प्रोसेसर यानी कि थर्टीन जनरेशन का प्रोसेसर आपको ऑफर नहीं करता है। देखो डिस्प्ले की बात करेंगे तो 15.6 इंच का फुल एचडी का डिस्प्ले है। प्रोसेसर इसमें Intel i three N three zero five thirteen generation का प्रोसेसर है, एट जी बी का रैम है जो कि डी डी आर फाइव वाला रैम है, फाइव हंड्रेड ट्वेल्व जी बी का जेन फोर वाला एस एस डी है और विंडोज़ इलेवन और ऑफिस इसमें प्री इंस्टॉल आपको मिल जाता है। अब देखो अगर आप चाहते हो कि सबसे कम पैसे खर्च करके आप जो है इंटेल के थर्टीन जनरेशन के प्रोसेसर के साथ जाओ तो बेशक आपको ये वाला लैपटॉप ले लेना चाहिए, क्योंकि इतने कम प्राइस में इतना अच्छा प्रोसेसर जो है आपको ऑफर करता है, जिसमें आप मल्टीटास्किंग करना चाहोगे तो कर पाओगे। अगर आप स्टूडेंट हो, पढ़ाई लिखाई के लिए, कोडिंग के लिए, प्रोग्रामिंग के लिए, ऑफिस यूज़ के लिए, या फिर नॉर्मल आप जी टी ए फाइव जैसे गेम खेलने के लिए भी लेना चाहते हो तो आप ले सकते हो, क्योंकि लगभग लगभग इसका कॉन्फ़िगरेशन वाले कोई और ब्रांड वाले लैपटॉप देखोगे ना तो आपको चालीस हज़ार रुपये के आसपास में यही कॉन्फ़िगरेशन वाले कोई और ब्रांड आपको ऑफर करेगा। इसके साथ ही इस लैपटॉप को कंसीडर करने का और एक सबसे बड़ा वजह यह है कि इसमें जो बैटरी बैकअप आपको इस लैपटॉप में अच्छा मिलेगा, क्योंकि इसमें जो थर्टीन जनरेशन का जो प्रोसेसर है ना वो जो है बहुत ही एनर्जी कम कंज्यूम करता है अपने आप को रन करने के लिए। इसके साथ ही ये वाला जो लैपटॉप है ये एट कोर और एट थ्रेड वाला प्रोसेसर है। इसमें ऑन बोर्ड आपको L P D D R five वाला रैम है, जो कि इस प्राइस रेंज में कोई भी लैपटॉप आपको L P D D R five RAM आपको ऑफर नहीं करता है। तो ये चीज़ बहुत ही जान लो, क्योंकि नॉर्मल जो L P D D R four वाला जो रैम है ना, उससे डबल परफॉर्मेंस आपको जो है L P D D R five RAM जो है आपको ऑफर करता है। यानी कि इस लैपटॉप में ना हर कुछ बिल्कुल एकदम लेटेस्ट इसमें दिया गया है। इसके साथ ही आप इसमें जो है अप टू सिक्सटीन जीबी तक अपने रैम को आप अपग्रेड आप कर सकते हैं। जी टी ए फाइव जैसे गेम फिफ्टी से सिक्सटी एफ एस में लो सेटिंग्स में आप खेल पाएंगे। वीडियो एडिटिंग भी आप फुल एच डी में आप कर पाएंगे। इसमें आपको इंटेल का यू एच डी ग्राफिक इसमें देखने को मिल जाएगा। ए आई नॉइस रिडक्शन का फंक्शन इसमें दिया गया है। इसमें जो है आप डेटा ट्रांसफर भी फास्ट आप कर पाओगे और इसके साथ ही इसमें रिवर्सिबल टाइप सी का भी ऑप्शन इसमें दिया गया है। बैटरी बैकअप आपको पाँच से छः घंटे आपको आराम से मिल जाएगा और इसमें एक साल का इंटरनेशनल वारंटी आपको मिलता है और जितने भी नेसेसरी पोर्ट्स हैं सारे के सारे पोर्ट्स आपको इसमें देखने को मिल जाएगा। अब देखो, अगर आप ओवरऑल अगर आप एक ऐसा लैपटॉप चाहते हो ना, सिंपल सा बात कि सबसे कम पैसे खर्च करके सबसे अच्छा कॉन्फ़िगरेशन वाला लैपटॉप लूँ और इन फ्यूचर उसको अपग्रेड करने का भी ऑप्शन हो और अगले चार से पाँच साल तक मुझे आगे कुछ सोचने का ज़रूरत ना पड़े, तो बेशक आप जो आंख बंद करके नंबर वन वाला एसर वाला ये वाला लैपटॉप ले सकते हो, Acer Extensa 15, या फिर नंबर दो वाला ASUS VivoBook 14 ये भी ले सकते हो। ये भी जो है कम प्राइस में अच्छे प्रोसेसर के साथ आपको जो अच्छा कॉन्फ़िगरेशन आपको ऑफर करता है। अगर आपको जो है थर्टी से थर्टी फाइव थाउजेंड के बीच में अगर आपका बजट है तो। लेकिन अगर आप जो है थर्टी थाउजेंड के अंदर ही अगर आप लेना चाहते हो तो जो मैंने टॉप थ्री वाले जो लैपटॉप बताए, तीनों जो लैपटॉप बताए आपको इस वीडियो में, उनमें से कोई भी एक लैपटॉप ले लो। तीस हज़ार रुपये के अंदर में सबसे बेस्ट परफॉर्मेंस, सबसे अच्छा कॉन्फ़िगरेशन आपको यही लैपटॉप आपको निकाल के देते हैं। जितने भी लैपटॉप के बारे में हमने आपको बताया है सभी का लिंक आपको वीडियो के नीचे आपको डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा, जहां से आप ऑनलाइन घर बैठे आप खरीद सकते हो। और अगर आपको न्यू पीसी बिल्ड या फिर न्यू लैपटॉप के रिगार्डिंग वीडियो देखना पसंद है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक करना मत भूलिए। चलिए मिलते हैं और एक नई वीडियो के साथ।